साथियों, आज के टॉपिक में जानेंगे बिरसा मुंडा के बारे में। बिरसा मुंडा आदिवासी आंदोलन के महानायक। परिचय। बिरसा मुंडा 15 नवंबर 1875 से 9 जून 1900 तक भारत के महान स्वतंत्रता सेनानी और आदिवासी नेता थे, जिन्हें झारखंड और उसके आसपास के आदिवासी इलाकों में धरती आबा के नाम से सम्मानित किया जाता है। तो इसको याद रखेंगे, इन्हें धरती आबा के नाम से जानते हैं। उनका नाम आदिवासी समाज के हितों और अधिकारों की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले वीर योद्धाओं में आता है। बिरसा का जीवन संघर्ष, साहस और बलिदान का प्रतीक है, जिन्होंने अंग्रेजों के शोषण और अत्याचार का विरोध करते हुए आदिवासी समाज को एकजुट किया। फिर जानेंगे प्रारंभिक जीवन के बारे में। बिरसा मुंडा का जन्म झारखंड के उलीहातू गांव में हुआ था। वे मुंडा जनजाति से थे, जो उस समय अंग्रेजों के अत्याचार और जमींदारी प्रथा के कारण बेहद कठिनाइयों का सामना कर रही थी। बिरसा का बचपन गरीबी में बीता, लेकिन उन्होंने अपने परिवेश से जीवन की कठिनाइयों को समझा और अपने लोगों के दर्द को महसूस किया। किशोरावस्था में उन्हें मिशनरी स्कूल में पढ़ने का मौका मिला, जहां उन्होंने ईसाई धर्म की कुछ शिक्षाओं को अपनाया, लेकिन बाद में अपने आदिवासी धर्म और संस्कृति के प्रति आस्था बनाए रखी। अब आगे जानेंगे आदिवासी समाज और अंग्रेजों का अत्याचार। अंग्रेजों के शासन के दौरान आदिवासी समाज को भूमि से बेदखल कर दिया गया था। अंग्रेजों ने जमींदारी प्रथा लागू कर आदिवासियों की जमीनों पर कब्जा कर लिया और उन्हें बंधुआ मजदूर बना दिया। जंगलों और जमीनों पर अधिकार छिन जाने से आदिवासी समाज पूरी तरह से अंग्रेजों और स्थानीय जमींदारों के शोषण का शिकार हो गया। इन हालातों ने बिरसा को आंदोलित किया और उन्होंने आदिवासी समाज को जागरूक करने और उन्हें उनके अधिकारों के लिए संगठित करने का निर्णय लिया।
अब आगे देखेंगे बिरसा मुंडा का धर्म और सामाजिक सुधार आंदोलन। बिरसा ने अपने समाज के बीच धार्मिक और सामाजिक सुधार का बीड़ा उठाया। उन्होंने आदिवासियों को अपने पारंपरिक धर्म और संस्कृति के प्रति जागरूक किया और उन्हें एकजुट होकर अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष करने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने आदिवासियों को मूर्ति पूजा छोड़ने, अंधविश्वास से दूर रहने और अपनी संस्कृति का पालन करने की सलाह दी। उन्होंने समाज सुधार के साथ साथ शराब का सेवन छोड़ने और समाज में व्याप्त कुरीतियों से दूर रहने की बात कही। उलगुलान आंदोलन। बिरसा मुंडा ने आदिवासी समाज को संगठित करने और उनके अधिकारों को रक्षा के लिए अधिकारों की रक्षा के लिए उलगुलान विद्रोह नामक आंदोलन की शुरुआत की। यह आंदोलन झारखंड, बिहार, ओडिशा और बंगाल के विभिन्न आदिवासी इलाकों में फैल गया। उलगुलान आंदोलन का मुख्य उद्देश्य अंग्रेजों के शोषणकारी कानूनों को खत्म करना और आदिवासियों की जमीन पर उनके अधिकार की रक्षा करना था। बिरसा ने इस आंदोलन के जरिए आदिवासी समाज को एकजुट कर अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ आवाज उठाई। फिर आगे देखेंगे बिरसा की धार्मिक मान्यताएं और नेतृत्व। बिरसा मुंडा न केवल एक राजनीतिक नेता थे, बल्कि एक धार्मिक गुरु भी थे। उन्होंने खुद को धरती आबा, धरती पिता के रूप में प्रस्तुत किया और आदिवासी समाज को उनकी पारंपरिक धार्मिक मान्यताओं के प्रति जागरूक किया। बिरसा ने एक नई धार्मिक व्यवस्था की शुरुआत की, जिसमें उन्होंने ईश्वर की पूजा के साथ-साथ प्रकृति की पूजा पर बल दिया। उनके अनुयायी उन्हें ईश्वर का अवतार मानते थे और उनके द्वारा दी गई शिक्षाओं का पालन करते थे। फिर आगे देखेंगे अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह और संघर्ष। बिरसा के नेतृत्व में उलगुलान आंदोलन ने अंग्रेजों की नीतियों को चुनौती दी। अंग्रेजों ने इस आंदोलन को कुचलने की पूरी कोशिश की, लेकिन बिरसा और उनके अनुयायियों ने बहादुरी से मुकाबला किया।
बिरसा ने अंग्रेजों के खिलाफ सशस्त्र संघर्ष छेड़ा और उन्हें मुंडा आदिवासियों की भूमि से बेदखल करने का संकल्प लिया। उन्होंने आदिवासियों को हथियार उठाने और अपने हक के लड़ने का, अपने हक के लिए लड़ने का साहस दिया। इस संघर्ष में कई बार अंग्रेजी सेना और बिरसा के अनुयायियों के बीच टकराव हुआ। बिरसा का गिरफ्तार होना <clears throat> और बलिदान। बिरसा का गिरफ्तार होना और बलिदान। अंग्रेजों ने बिरसा मुंडा के उलगुलान आंदोलन को कुचलने के लिए उन्हें पकड़ने की योजना बनाई। 1900 में अंग्रेजों अंग्रेजों ने बिरसा को गिरफ्तार कर लिया। उन्हें रांची की जेल में बंद कर दिया गया, जहां 9 जून 1900 को उनकी मृत्यु हो गई। बिरसा की मृत्यु के पीछे के कारण अब भी विवादास्पद हैं। कुछ लोग कहते हैं कि उनकी मृत्यु बीमारी से हुई, जबकि कुछ का मानना है कि उन्हें अंग्रेजों ने विष देकर मारा। अब आगे बिरसा का योगदान और उनके आंदोलन की सफलता के बारे में देखेंगे। बिरसा मुंडा का संघर्ष भारत में आदिवासी समाज के अधिकारों और उनकी संस्कृति के संरक्षण की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम था। बिरसा के नेतृत्व में उलगुलान आंदोलन ने अंग्रेजों को आदिवासियों के प्रति अपनी नीतियों में बदलाव करने के लिए मजबूर किया। उनकी मृत्यु के बाद अंग्रेजी सरकार ने छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम पारित किया, जिसने आदिवासी समाज को उनकी जमींदारों, उनकी ज़मीनों पर अधिकार देने की बात की। इस तरह बिरसा का संघर्ष आदिवासी समाज के लिए एक अमूल्य धरोहर बन गया। फिर आगे देखेंगे बिरसा की विरासत। बिरसा मुंडा की विरासत आज भी जीवित है। झारखंड और उसके आसपास के क्षेत्रों में उन्हें एक मसीहा के रूप में देखा जाता है। भारत सरकार ने बिरसा के सम्मान में कई स्मारक और संस्थान स्थापित किए हैं। झारखंड राज्य का गठन भी बिरसा के सपनों को पूरा करने की दिशा में एक कदम माना जाता है। उनकी जयंती 15 नवंबर को झारखंड स्थापना दिवस के रूप में मनाई जाती है। इसके अलावा उनके नाम पर बिरसा कृषि विश्वविद्यालय, बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जैसे संस्थान भी जो उनकी स्मृति को सजीव रखते हैं।
निष्कर्ष, बिरसा मुंडा का जीवन संघर्ष और बलिदान का प्रतीक है। बिरसा मुंडा का जीवन संघर्ष और बलिदान का प्रतीक है। उन्होंने न केवल अपने समाज के लिए लड़ाई लड़ी, बल्कि आदिवासी समाज को एक नई पहचान और अधिकारों के प्रति जागरूक किया। बिरसा का नाम आज भी आदिवासी समाज के बीच गर्व और प्रेरणा का प्रतीक है। उन्होंने साबित कर दिया कि संघर्ष और साहस से बदलाव संभव है। बिरसा मुंडा की इस महान विरासत को संजोना और सम्मान देना हमारा कर्तव्य है, ताकि आने वाली पीढ़ियां उनके योगदान को याद रख सकें और उनके आदर्शों का पालन कर सकें।